ग्रावार रादे रादे क्या होता है राधे पहले नहीं थे का अरे बावा जो आप जिस पर्मे परमात्मा को मानते उनका ब आतते करहाँ लैंपर्मात्मा की जाय है बोले और पर्ली स्जुनाम तो बहुत अजीवों गरीब रास्ता हैं इधर की रास्ते हैं जो बहुत अजीब है हम लोग आफ रोडिंग कर रहे हैं इस समय देख सकते हैं वीडियो के माध्यम से और पीछे दिलीब भाई हैं हमारे जो अंदर से गुफा जैसे कि हम लोगों को मिली है अर इन व्यास्ता है रहते हैं पर फिर हम लोग आ गये हैं इस पूरा रेटिला इ confession काफी है और भाईया यहां से जा रहे हैं देख चक्ते हो सुकून अफ लाइफ चैनल का नाम है भाई और यहां पर गाली भाई की फस गई है देख चक्ते हो हुआ है इसे लट्दाकों में चलाने का प्लान है तो फिर हम लोग अब यहां से ऑफ रोड़िंग करते हुए जा रहे हैं हनुमान गड़ी तक हनुमान गड़ी क्या एक्चुली हम लोगों को पीज में गुफाएं दिखानी है जो नेचुरल व्यूटी है यहां की नैमिस धाम की और यहीं से अम लोगों को टर्न लेना है कि साफ्टन और कच्छी रास्ता जोड़ा द्यान से अफ रोड़िंग है कि देख सकते हैं जैसे बाबा से पूछते हैं अभी कि अब बाबा कि यहां पर गुफा कहुं होती गुफा कहां आई बाबा कि हुआ पर होने तक गोई ठीक बाबा बाबन बताएं नहीं बाबा बाबा राम राम तुम्हारी मुच्छे सवगराम अपाचे आर्टी यार यह खळण्या जो गया है कुछ लोगों पर यह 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 वहीं तक गया सही बोला देख सकते हो अब हम लोग अंदर आ चुके हैं समाधी के पास और यह लास्ता मैंने जैसे बूला था कि परिया है यही श्रीराम मर्यादा पुर्श कर श्री राम मुच्छन ने चौदा वर्ष का लास्या था तो यहीं वह वह यहीं वह गवार्णे जहां श्रीराम कने Deb अब बाबा से मुलाकात किया जाएगा अफर बात किया जाएगा फिर भुचा जाएगा कहां पे हैं अब बाबा बाबा गुफाएं कहां पे हैं बाग में तो बाबा ने हम लोगों को बाग में भेज दिया और यह प्यारा सा मंदिर है सुंदर सा देख सकते हो आप लोग बहुत सुन्दर लग रहा है इसकी सुन्दर सा अपरम पार है पापरादी रादी इसी बाग में है अब बाग में है और अब अब गाली गाली दे रहा है अब है अब है अब जो को चाहिए अब शमाधी यह समाधी स्थल में गुफाया जो हनुमान गड़ी तक जाती है क्या आपको जानकारी होगी अगल Ja Hey, Warabab, यहां नए है तो रमेश कुमार जी आप यहां कितने दिनों से वी कार रहे है हैं में पहली तारीक से मतलब कल से ही आप गूसी कर रहे हैं तो पता नहीं है तो आगे आको से बूचते हैं यहां का यहां पर यह समाधी इस्थल है यहाँ समाधी मंदिर है यह समाधी वाला देख सकते हैं यह बहुत प्यारा है देखने में बहुत अच्छा नजर आ रहा है जी तो फिर हम लोग आगे चलते हैं जो दुट है जिए रादे-दे जैसे रादे रादे बाबा और यह गुफाय कहां पर है यही बाग में ह täna इसा नहीं करना चाहिए अब जब जाये आप तो गन्दीगी कि बिल्कुल भी प्लास्टिक का यूज नहीं करना चाहिए और आप हमारी जो नेचुरल ब्यूटी को है उसमें चार चान लगाएं कंदगी ना फैलाएं यहां पर कि amount कर दिखाई दे रहा है और भी ठीस वाले भी हमारे बाइक से चल जुब हैं कि तो थक चुके हैं काफी को अक नाम हरियर लाम आपको लेपकर Daysir कि अब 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 कि और इन लोगों को ऐसे विस्थापित इस्थापित किया गया है जैसे कि मानों यह सच में हो पर यह मूर्ति हैं देख सकते हैं आप लोग जीवित और यहां पर यह मर्यादा पुरसुत्तम राम जी सीता जी और लच्मड जी और साइड में इधर हनुमान जी देखने को आपको मिलेंगे और फिर इधर यह बोले ना जी देखने को मिलेंगे जो गुरु जी है कि समाधी धाम में फिर इधर आपको सणी देखने को मिलती है तो फिर हम लोग अब गुफाओं के अंदर जा रहा है दिखाते हैं आपको गुफाओं अब यह सब गुफाओं है यहां जुपकर आना पड़ता है और यहां बाबा आराम करते हैं जैसे देख सकते हैं आप लोग अब इधर आप आएंगे तो फिर अंदर से यह धर दर्वाजा है देखेगा यह गुफाओं आपको बताईएगा आप लोगों को पैसी गुफाओं लगी है यह पूरा अंडर ग्राउंड है और इसके अंदर जो गुफाओं है वो बंद की जा चुकी हैं जैसे कि इधर साइड में इधर साइट से भी था पर अब इधर दिवाल उफादी ग जाके तो इधर साइड में काफी कुछ था आप बंद करना जा चुका है और जैसे कि आप उपर देख सकते हैं छत पर इस प्रकार से कुछ तिखाई देता है में लोगों को उपर का व्यू गुफा के अंदर खड़े हुए है यहां टमप्रीजर काफी ठंडा है बाहर के और पिर हम लोगा बाहर के तरह जा रहे हैं अब तरफ जा रहा है अरियूंबाई अब बाई और काफे हम लोगों ने चल लिया है चल रहे हैं आपके दूसरा टॉट और यह जो मठ है यहां पर लोग समादी स्कल में आते थे और ध्यान लगाया करते थे यहां पर आकर बड़े बड़े ज्यानी बने हैं इसी गुफाओं में बैठ कर ज्यान अर्जित किया है जो वेद हैं वेदों का ज्यान भी इनी गुफाओं से लिया गया है देख सकते है यह गुफाएं हैं और यहां पूरा अंधेरा चाया हुआ है और फिर यह आरपार गुफा निकल जाती है उदर साइड में निकलती है जाकर अब बहुत वाहर जा रहा हूं चमस अब देख सकते हैं यह कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है आरपार यह समाधी इस्थल है और यहां पर आम मिल चुके हैं को कच्छी कहरी आप देख रहे हैं यहां 108 सिवलिंग्स हैं जैसे कि आप देखेगा वीडियो के माध्यम से 108 सिवलिंग्स हैं यहां पर और एक हजार आठ हैं 1008 हैं और 1008 सिवलिंग्स हैं और इसका नाम है शरश्चति शरोबर देख सकते हैं यहां पर यहां पर देखेगा बड़ा साइब दर शिवलिंग्स है फिर इदर छोटे-छोटे सिवलिंग्स है अ कि आपी शंख्या में अधर तीलिंग्स है वजस्टि श्वलिंग्स में ता इंड्वा यहां ऊसे सीबदे शाटक पाने करच पानदेन जह में पुर्णे झाल झाल और यह सरोवर जो है पहले इसमें पानी हुआ करता था लेकिन अब इसमें सूखा पड़ा हुआ है और यहां पर एक हजार आठ सिविलिंग जो आपको मैंने यहां पर दिखाई है और काफी अच्छा है इसे बोलते हैं सरस्सती सरोवर जो अब सूखा पड़ा हुआ है जैसा क कि आप देख सकते हैं यहां और यहां पर जब भी आप आये ना बैठेंगे तो सान्थी। मैंन यहां पर आप अपने आपको किश्फुल माइंड फिल करेंगे तुप मैंड फिल करेंगे तो करेंगे भारत और दुनिया को मिलाके जो मुख्ष सिव मंदिर है उनमें से 1008 सिव मंदिरों को चूज किया गया और उनके महास्थाबित सिव लिंगों लाके एक जगा के यहां पर उनके प्रोटोटाइप करते हैं तो यह खास बात थी 1008 सिव लिंगों की यह जो मंदिर आपको दिखाई दे रहा है यह मंदिर बाला जी का मंदिर है देख सकते हैं आप लोग वीडियो के माध्यम से और फिर मैं आपको अंदर से दर्शन कराता हूं इस मंदिर के अदर यहां काफी टूरिस्ट आते हैं यह टूरिस्ट प्लेस है यहां का और यहां पर भाईय आपक इस अब है और इस मंदिर का निर्माण अभी चली रहा है आला कि अभी एक उड़्ता बना हुआ नहीं है पूरा दूरा है in मंदीर का और में मंदिर उधर साइड में है तो अब हम में मंदिर में पहुंच रहे हैं वह दौर था उसका और इसकी जो कारी गरी है हो सच में बहुत प काफी संख्या में टूरिस्ट आते हैं देख सकते हैं आप लोग और फिर मंदिर के अंदर जाते हुए और मंदिर के तीन दौर हैं आप किसी भी दौर से प्रवेश कर सकते हैं और यह मंदिर में सामने ही आपको खंबा देखने को मिलेगा और उपर साइड में कुछ इस प्रकार से मंदिर बना हुआ है अम अगरा को और यहां वीडियो नौट एला हुए तो मैं वीडियो नहीं बनाओंगा यह सिए मूरति स्ठापित की गई है यहां पर देख सकते हैं बहुत पढ़ी नजर आती और बहुत धिशाल मूरति है यह और इन भगवान का नाम सत्य नारायण है यह शत्य नारायण भगवान जी की मूर्ती है यहाँ पर देख सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा फिर यह इधर रसोही त्यार हो रही है खाना बनाया जा रहा है देख सकते है और इधर जो हमारे होम गाट भईया है वो अन ड्यूटी पर है इस समय भईया सुबनाम क्या है आपका यह संभू दयाल जी है और भईया आपका श्याम प्रकाश और राम प्रकाश यादव जी है और पीछे वाले भईया फोटोग्राफर जी आपका क्या नाम है बाला जी मंदिर फोटोग्राफर अतिक, अगर कभी भी आपको यहां बाला जी में फोटो सूट कराना है, तो भाई इसे संपर्ख करें, कौन सा है कैनन का D? चपन सो बावन सो, यह बातिस सो है, डी पैतिस सो है